नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इस्तिया केमद और आप देख रहा रेन्यूज रुक करेंगे देश और दुनिया की तमाम खबरों की तरह यूकरेन के साथ जंग जैसे हाला था और इस वीज रूसी राश्पती वालदे मेर पुतिन ने अपने राश को संबोधित किया और इस रूस के इस फैसले से यूकरेन पर रूस के आकर्मन की पश्चिम देशों के आशंका के बीच तनाव और उमीद बढ़ने की उमीद है और इस दस्थकत के बाद रूस की नजरों में आप लुहांस्क और दोनेस्क स्वतंत देश है और पुतिन ने टीवी पर आकर देश को स जल्द ही परमानू बंबनाने की तरफ बढ़ रहा है और दरसल राश्च्पती वालदेमिर पुतिन ने संबोधन में कहा कि वो जल्द ही पूर्वी यूकरेन के दो अलग अलग छेत्रों की स्वतंता को मानिता देगा और पुतिन ने कहा कि रूस स्वगोशित गंडराजे डॉन्टकस्क और लुंगस्क को अलग देश के रूप में मानिता देगा और वहीं यूपी चुनाव के बीच कॉंग्रिस अंतरे मद्यक सोनिया गांदी भी आज यूपी के चुनावी दंगल में कूद पड़ी है तो वहीं इस दोरान एक जन सबा को संबोधित करते हुए सोनिया गांदी ने बड़ा बयान दिया था और उन्हें कहा है कि कॉंग्रिस ने महिलाओं के लिए शक्ति विधान, यूवाओं के लिए भरती विधान और यूपी के विकास के लिए 9th विधान तयार किया सो निया गांदी ने कहा कि हमने महिलाओं के लिए शक्ती विधान यूवाओं के लिए भरती विधान और यूपी के विकास के लिए उन्यती विधान तयार किया प्रेंका गांदी ने 40% टिकेट महिलां को दिये और यूपी के एक हक की लड़ाई लड़ते हुए हमारे 18,000 कारेकरता जेल भेजे गए और उन्होंने योगी सरकार पर निसानस आते हुए आगे कहा कि आपने 5 साल ऐसे सरकार देखी जिसने अलगाव पैदा करने के लावा कोई काम नहीं किया और 12 लाग से जादर सरकारी नोकरी पद खाली है लेकिन उन्हों पद को नहीं भर रही है और पैट्रोल डीजर रसोई गैस सिलेंडर के दाम इतने बढ़ गए हैं कि घर चलाना मुश्किल हो गया है बार का एक अतूद हिस्सा मानती हूँ हम आपके जीवन को बहेतर बनाने वाली राजनीती के प्रती समर्पित है हम आपको ऐसा वी धायक देना चाहते हैं जो दिन रात आपके लिए काम करें और आपको मजबूत बनाने वाली युजनाए बनाए इन चुनाओं में कांग्रेस पार्टी के हातों को मजबूत कीजिए और अपने बविश के को बैतर बनाने वाली राजनीती चुनिए राइबरेली के हमारे सभी उमिद्वारों को भरे मतों से जिताएए जैन ah और बहीं लखेंपर हिंसा में मारे गई किसानों का परिवास सुप्रिम कोर्ट पहुंच गया और किसान परिवारों ने सुप्रिम कोर्ट में अश्टिश मिशा की जमानत के खिलाब याचिका दायर किये और याचिका में कहा गया कि हाइकोट ने अपरात की घंबिरता पर ध्यान नहीं दिया और यूपी सरकान ने जमानत के खिलाफ सुप्रिम कोट में अपील दायर नहीं की और भीते दिनों इलाबाद हाइकोट की लखनव बेंच ने आशिश मिशा को जमानत इती जिसके एक हफ़ते बाद आरोपी को जेल से रिहा किया गया था अवाही मिली जानकारी के नुसार किसानों के परिवार की और से घ्रे राज्यमंतरी अज्यमिश्टेनी के बेटे आशिश मिशा की खिलाफ वकील प्रशान भूशन ने याचिका दायर की थी और इससे पहले सुप्रेम कोर्ट में वकिल शिप कुमार्तरी पार्टी और वकिल सिएस फांड़ा के खिलाफ याचिका दायर की थी और उन्होंने अपनी याचिका में कहा था कि आशिशमिशा की जमाने से गवाउ की जान को खत्रा हो सकता है इसके लावा आपको बता दे कि रविवार को ही लाकिमपूर में समाद आधी पार्टी के मुक्या अखले इशादव ने थी कोनिया इलाके में चार केसानों की कतित तोर पर वाहन से कुचल कर हुई मौत के मामले की तुलना जलियावाला बाग हत्या कांट से की थी हाला कि सेम योग्या दितिनात ने उनके इस बायान को राजनीती से प्रेडित बताया था यूपी में संडे यानी बीस फरवरी को तीसे चरंट के चुनाव संपन हो गए और इसके साथ ही अब चोथे चरंट के लिए मद्दान होने वाले और इस भी सभी पार्टियां पूरे दमखम के साथ परचार करने में लगी है और इसी फेज में आयोध्या सहीत कुछ सीठे बहुत ही महत्पूर मानी चारी है जहां से कई दिगज नेता चुनावी मेदान में है और वहीं चोथे चरंट के चुनाव के लिए परचार का अंतिम दिन है और इस दोरान सपानेता अकले शादव हर्दोई पहुँचे और व चालने वाले पहले चरंट के बाद ही ठंडे पड़ गए और हर्दोई आते आते ये जो गर्मिन रहे थे शुनने हो जाएंगे और उन्होंने कहा कि जिन बीजेपी नेताओं के भाशा बतले जनता ने इनकी खटिया खड़ी कर दिये और अखिलेश ने योगिया दितिनात पर हमला बोलते हुए कहा कि बाबा प्रदेश में विकास के नाम पर नाम बदलने का काम करते लेकिन अब उनका ही एक नया नाम सामने आया है और वो है बुल्डोजर बाबा और वहीं कॉंग्रिस ने ता प्रेंका गांधी वाड़ा ने सौमवार को यूपी इस्थित लखनों में चुनावी रोश्चों किया और इस दोरान उन्होंने प्रद्धान मंतरी नरिंद मोदी के बयान पर प्रतिकिरिया भी दी जिसमें उन्होंने कहा था कि कॉंग्रिस औ पा आतंकियों से सहनु भूती रखते हैं और कॉंग्रिस की यूपे प्रभारी ने पी-म के बयान पर कहा कि पी-म ये सब बाते सिर्फ चुनाव की वज़ा से कह रहे हैं और प्रेंका ने आगे कहा कि ये बात वो भी जानते हैं कि ये सच नहीं है सिर्फ चुनाव के चलते ह चल रहा है और वहीं उन्हें एहम मुद्दों पर बात करनी चाहिए और तमाम सरकारी पद खाली होने के बावजूद आखे यूपी में इतनी बेरोजगारी क्यों है और कॉंग्रिस नेता ने आगे कहा कि पीम ने महिंगाई बेरोजगारी और छुट्टा जानवरों पर मस्य सुल्जी है और इससे पहले यूपी में चल रहे विदान सवाच चुनाव के लिए कॉंग्रिस महासचीव ने लखनाव केचे इनहट अलाके में परचार भी किया था और वहीं आपको बता दे कि विदान सवाच चुनाव के चोथे चरण का 23 फरवरी को मद्दान होगा और वही चारगोटाले के पांचवे केस में दोशी लालु प्रसाद यादव को सजा सुना दी गई है और सीबी आई कोट ने लालु प्रसाद को पांस साल की सजा का एलान किया और साथ थी साथ लाक रुपे का जर्माना भी लगाया गया और सीबी आई की विशेश कोट के जज एसके शशी ने 15 फरवरी को लालु समेट 38 दोशीयों को करार दिया था और वहीं सजा पसुनवाई के लिए 21 फरवरी की तारिक तेकी गए थी और सीबी आई की विशेश अदालत ने लालु प्रसाद यादव को आईपी सी की धारा 409, 420, 466, 468 और 471 के साथ शडियन से जुड़ी धारा 120B और प्रश्टाचार निवारेन अधिनियम के तैट दो 248 आरोपियों के खिलाफ 26 सितमर 2005 में ही आरोप्ते किये गए थी और चारा गोटाले के चारवे बिन मामलों में 14 साल तक कि सजा पाच्चों के लालु प्रसाद यादव समित 99 लोगों के खिलाफ अदालत ने सभी पक्षकारों की बहस सुनने के बार 29 जनवरी को अपना पैस पर चार का समय जो था वो छे वज़े ही थम गया और वहीं मुख्यमत्य योग्यार इतिनाथ हर दोई पहुचे यहां उन्होंने शाबाद विदान सभा में एक रहली को संबोदित किया और अखिले शादव और समाज़ादी पार्टी पर बरसते हुए योगी ने कहा कि सपा को समर्थन मतलब आतंगवाद और माफिया को समर्थन देने जैसा है और उन्होंने ये भी कहा कि सपा मुख्या को जनता से नाक रगड कर माफिय मांगनी चाहिए और साल 2012-2017 यूपी में अकले शादव की सरकार थी और सपा की सरकार पर निसाना साथते हुए सेम योगी ने क जाली हो या इद महर्म हो या क्रिसमस या शुवराती सब को बिजली देने का कार रे डवल इंजन की सरकार ने किया है आम आदमी पार्टी के संयोचक और दिली के मुख्यमनते अर्विन के जिवास सोमवार को पार्टी प्रत्याशों के परचार के लिए लखनों पोचे और वहां लखनों के रीफा ए आम कलब के मेदान में जनसबा को संबोरित करते हुए बोला के हाली में दिली में हमने सरकारी स्कोलों में बारह जान नए कमरे बना कर तयार किया और इन कमरों में इलेक्ट्रोनिक बोर्ड लिफ लाइबरेडी बनी हुई है और इसके लावा बड़े होल और सबागार भी बनाए गया और जनसबा शुरू होने के कुछ देर बाद ही त अपने पुराने मिद्र कुमार विश्वास पर भी निसानसादा उन्होंने कहा कि गाजियाबाद का कवी सारी खूफी अजन्सियों से उपर है और उन्हें पहले से सब पता चल जाता है और वैंसीम के जुगाल ने आगे कहा कि पिछले साथ साल में हमने स्कूलों में 20,000 कम यह बाकी वाले जूट बोल रहे हैं जितने कह रहे हैं करेंगे यह सारे जूट बोल रहे हैं हम ही कर सकते हैं 24 गंटे बिजली और मुफ्त बिजली यह करना असान नहीं है यह मैजिक है मैजिक 24 गंटे बिजली और मुफ्त बिजली ऐसे हो सकता है दिली में हो रहा है मैजिक यहां भी करेंगे आप एक मौका दो यहां पे भी बच्चों को रोजगार देंगे जब तक रोजगार नहीं मिलता उनको बेरोजगारी भत्ता देंगे हर महीला को हजार हजार रुपे हर महीने देंगे मेरे पाइस एक आदमी आया बोला के चुनिवाजी कारेंटी तो बड़ी बड़ी कर रहे हो जीत ओगे क्या मैंने का देखो भाई साथ सारे जो सर्वे आ रहे हैं वो सर्वे यह दिखा रहे हैं कि हंग हो सकता है हो सकता है कि किसी को भी भाउमत ना मिले तो बीजेपी को बाहर रखने के लिए अगर हमारी जुरूरत पड़ी और अगर हम सरकार में शामिल हुए तो जिसकी भी सरकारों गयों से गारंटी मैं पूरी करा दूंगा सारी यह बा करता है